नु बताओ पराठे अच्छे लग रहे कानू?
बढ़िया लगे।
हाँ पराठे बढ़िया लग रहे रोज ऐसे ही बना के।
मूली के ना।
हम्म, तेरी भाई वाह।
राधे राधे मेरी यूट्यूब फैमिली। तो ये देखिए, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ गोभी और पालक के बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट पराठे की रेसिपी। अच्छा, gobhi ke parathe बनाना किस किस को झंझट लगता है या किस किस को खाने में अच्छा नहीं लगता है? तो फूले फूले ये स्वादिष्ट से gobhi ke parathe की एक आसान रेसिपी देने जा रही हूँ। अगर झंझट लगता है तो आज के बाद gobhi ke parathe बनाने में आपको कोई भी झंझट नहीं लगेगा और खाने में सभी को बहुत पसंद आएंगे। पहचान ही नहीं पाएगा कोई कि पराठे गोभी से बना के तैयार किए हैं। साढ़े सात सौ ग्राम के जितनी ये गोभी थी वो लेके आ गई हूँ। एक बाउल में खूब सारा पानी डाल लिया है, इसमें एक चम्मच नमक डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब ये जो गोभी है, गोभी की पहले हम डंठल तोड़ के साइड में कर देते हैं ताकि गोभी को काटने में आसानी रहे और अच्छे से इसको हम देख लेंगे कि इसके अंदर कोई कीड़ा वगैरह ना हो। जब भी आप पराठे वगैरह बनाते हैं ना तो मतलब गोभी वगैरह को अच्छे से देख ले, गोभी के अंदर तक जाकर छोटे-छोटे ना कीड़े से होते हैं तो उसको थोड़ा सा ध्यान से देखते हुए गोभी के छोटे-छोटे फूल इस तरीके से तोड़ के और ध्यान से इसको देखे, इस तरीके से खोल खोल के देखते हुए आ, नमक वाले पानी के अंदर डाल देंगे। अब मैं नमक वाले पानी के अंदर इस वजह से डाल रही हूँ ताकि गोभी की अच्छे से ना धुलाई हो सके और इस तरीके से इसको हम रगड़ देते हैं। तो चलिए, गोभी तो हमने यहाँ पर तोड़ के काट के तैयार कर ली है। उसके बाद यहाँ पर खूब सारी मैंने हरी मिर्च डाल दी है, तो ये बहुत ज़्यादा तीखे वाली मिर्च नहीं है। और यहाँ पर 200 ग्राम के जितना मैंने फ्रेश पालक ले लिया है। अब क्या करते हैं, सिंक के पास लेके चलते हैं और इसको अच्छे से धो के लेके आ जाते हैं। एक मैं बास्केट में इसको धो के लेके आ गई हूँ और यहाँ पर मैंने खोल लिया है फूड प्रोसीजर का ये चॉपिंग वाला जार, ठीक है। और सारी जितनी भी ये सब्जियाँ थी, मतलब गोभी, पालक और हरी मिर्च यहाँ पे हम डाल देते हैं। और उसके बाद यहाँ पर मैं अदरक भी यहीं पे डाल लेती हूँ। अब अलग से क्या इसको कट करूँगी, साथ ही साथ ही मैंने खूब सारा अदरक यहाँ पर डाल लिया है। बेफिक्र होके ज़्यादा सा अदरक डाल लीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा स्वाद लगता है। इसका जो टेस्ट आता है ना, मतलब टेस्टी बना देता है पराठों को और भी ज़्यादा। अब जैसे ही मैंने यहाँ पर ये अदरक डाल लिया है, इसका क्या करते हैं, हम ढक्कन को बंद कर देंगे। ये जो जार है ना, बहुत ही अच्छे से ऊपर तक भर चुका है, तो थोड़ा सेफ्टी से इसके जार को बंद करेंगे। तो थोड़ा सा क्या करेंगे ना, रुक रुक के चलाएंगे और इसको बढ़िया सा बारीक सा काट के तैयार कर लेंगे। पीसना नहीं है, मतलब इसमें तो कटे गई, मैंने काटने वाला ब्लेड लगा लिया था। अच्छा, जब से मेरे पास ये फूड प्रोसीजर आया है, इसका मुझे और कोई तो प्लस पॉइंट लगा नहीं है। मेरे लिए ये प्लस पॉइंट बहुत अच्छा है कि सब्जियां जब भी मुझे चॉप करनी होती है, जिनको बारीकी से चॉप करना होता है, खासकर सर्दियों में, तो मैं इसमें डालती हूँ और आसानी से चॉप हो जाती है। नहीं तो कद्दूकस से ना मतलब बहुत बहुत देर सी लग जाती है, इससे कुछ ही मिनटों में टाइम, मतलब कुछ ही मिनटों में काम हो जाता है। तो देखिए सारी सब्जी इवनली कट के तैयार हो चुकी है, एकदम बारीक बारीक। ये स्टफिंग पराठों में बहुत अच्छे से भरी जाती है। तो चलिए मैंने इसको निकाल लिया है और इसको ट्रांसफ़र कर लेते हैं एक प्लेट में।
अब ये जो सब्जियाँ ले रही हैं, ली है मैंने, तो इनको हमें ऐसी स्टफिंग नहीं बनानी है, मतलब भरवा पराठे तो बनेंगे गोभी के, ऐसे नहीं है कि ऐसे के ऐसे इसकी स्टफिंग बना देंगे। इसको पाँच से सात मिनट का टाइम देते हैं। पता है क्यों? क्योंकि इसमें ना बहुत सारा मॉइस्चर होता है और अगर आपने ऐसी स्टफिंग बना दी ना तो किसी में दम नहीं है कि इस स्टफिंग को पराठे के अंदर भर देंगे। अब यहाँ पर हम एक चम्मच के जितना नमक डाल देते हैं और इन सब्जियों में नमक को अच्छे से मिला देते हैं। जब भी हम किसी मॉइस्चर वाली सब्जी में या चीज़ों में नमक डालते हैं तो जो उन चीज़ों का मॉइस्चर होता है वो बहुत ही स्पीड से रिलीज़ होता है, जिसकी वजह से हमारा टाइम बच जाता है और काम भी जल्दी से हो जाता है। तो इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं और साइड में छोड़ देते हैं पाँच सात मिनट के लिए। अब मैं आटा लगाऊंगी सबसे पहले। तो मैंने जाके देखा बाल्टी में आटा भी ख़त्म हो चुका था, मतलब थोड़ा सा ही आटा बच रहा था, तो मैं बाल्टी उठा के लेके आ गई हूँ और ये नीचे का ही आटा बचा हुआ है। आज आटा भी आएगा घर में। तो चलिए सबसे पहले इसको छान लेते हैं। तो बहुत से बार मुझे कमेंट्स आते हैं कि दीदी आप आटे को क्यों छानते हैं, तो मेरे घर में फ्रेश चक्की का आटा आता है और जिसमें बहुत सारा चोकर होता है। और ये जो छलनी आप देख रहे हैं ये स्टील की जाली की छलनी है और इसकी जाली मोटे वाली है, तो इसमें फाइबर ऊपर रुकता नहीं है, आटे में ही नीचे चला जाता है, जो कूड़ा कचरा होता है केवल वो ही रुकता है। उसके बाद हम यहाँ पर आटे में थोड़ा बहुत सामान भी ऐड करते हैं, तो उठा के तो लेके आ गई थी मैं। अब सबसे पहले हम इस आटे में डाल लेते हैं नमक, तो अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डालिएगा। यहाँ पर एक चम्मच के जितना नमक, दो चुटकी के जितने मैंने हल्दी डाली है, और हल्दी मेरी पर्सनल चॉइस है। जब भी मैं पराठे पूरी वगैरह बनाती हूँ हल्का सा हल्दी पाउडर ज़रूर लगाती हूँ, इससे पराठों का या मेरी जो भी रेसिपी है उसका कलर निखर के आता है। थोड़ी सी मैंने यहाँ पर अजवाइन को डाल लिया है, ठीक है ना। अब डालने के बाद हमें क्या करना है, नॉर्मल ही पानी ले लेना है। अभी बहुत ज़्यादा ठंडा मौसम नहीं है तो नॉर्मल पानी से काम चल जाएगा। चिल्ड पानी ना ले आप, नहीं तो हल्का सा पानी को गुनगुना करके ले लें, आटा जल्दी से तैयार हो जाता है। खासकर सर्दियों में तो जब भी आटा लगाते हैं तो पानी को हल्का सा गुनगुना कर लेते हैं, तो आटे का जो फूलने वाला प्रोसेस होता है, ग्लूटन जो डेवलप होता है आटे के अंदर, वो जल्दी मतलब तेज़ी से हो जाता है और हमारा आटा तैयार हो जाता है। आटे को मैं सर्दियों में ज़्यादा करके दोबारा बिल्कुल नहीं गूंथना पसंद करती हूँ, एक ही बार उसको पाँच से सात मिनट का टाइम दे देती हूँ, बढ़िया सा मखमली टेक्सचर का बना के तैयार कर लेती हूँ। तो चलिए पाँच से सात मिनट लगी है, आटा बिल्कुल सॉफ्ट तैयार हो चुका है। इसको साइड में रख देते हैं और देखिए इतने टाइम में जो ये हमारी गोभी और जो पालक वगैरह थी इनमें बहुत ही अच्छे से मॉइस्चर रिलीज हो चुका है। मैंने यहाँ पर बाउल ले ली है और देखिए इसको हम इस तरीके से थोड़ा सा टाइट करके निचोड़ देते हैं। तो आप देख रहे हैं कितनी स्पीड से और कितनी ज़्यादा क्वांटिटी में जो सब्जियों का पानी था वो निकल रहा है। अगर हम इसमें ऐसी स्टफिंग बना देते तो आप स्टफिंग को कवर बिल्कुल भी नहीं कर पाने वाले थे। तो इसको हम दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र करते जाएंगे।
और मैंने आपको बहुत सारा पानी दिखाया, कितना सारा पानी निकला था गोभी और पालक में से। इसके बाद यहाँ पर हम थोड़े से मसाले डाल लेते हैं, जिसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच के जितना नमक और उसके बाद हल्का सा लाल मिर्च का पाउडर भी यहाँ पर डाल लेते हैं और थोड़ी सी यहाँ पर अजवाइन भी डालेंगे। तो एक चौथाई चम्मच के जितनी मैंने अजवाइन डाल दी है, एक छोटा चम्मच के जितना डाल देते हैं आमचूर पाउडर। उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा हींग डालेंगे तो करीब आधा चम्मच के जितना मैंने यहाँ पर हींग डाल दिया है। इसमें बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डालेंगे, ना कोई धनिया पाउडर, ना कोई गरम मसाला, ना कोई चाट मसाला। बस दो चम्मच के जितना कसूरी मेथी डाल देते हैं और इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो बढ़िया से ये स्टफिंग हमारी बनके तैयार हो चुकी है। तो चलिए चलते हैं अब हम पराठा बनाने के प्रोसेस की ओर। अब मैंने यहाँ पर सूखा आटा ले लिया है और इस तरीके से हम नॉर्मल आटे की लोई बना लेते हैं। आटे का आप कलर देखिए, ध्यान दीजिए। इसको थोड़ा सा मैंने सूखे आटे में रफ कर लिया है और यहाँ पर हम रख लेते हैं चकला और चकले के ऊपर हमें क्या करना है, इस तरीके से पेड़ को रख के थोड़ा सा फैलाना है और फिर हाथों में इसको इस तरीके से थोड़ी सी कटोरी सी की शेप दे देनी है और अच्छे से गहरी करके हम इसकी शेप दे देंगे ताकि हम इसमें ज़्यादा से ज़्यादा स्टफिंग को कवर कर सकें। अब ये जो स्टफिंग है ना, आपकी चॉइस के ऊपर डिपेंड करेगा कि आप कैसी स्टफिंग वाले पराठे पसंद करते हो। भरवा पराठे बनते हैं तो भरवा पराठे की तरह ही बनाना चाहिए, मतलब अच्छी खासी स्टफिंग भरकर। तीन से चार चम्मच के जितनी स्टफिंग मैंने इसके अंदर रख दी है, आप चाहे तो और भी रख सकते हो या आप थोड़ा सा कम भी रख सकते हो। खाने वाले हम पाँच जने हैं तो मैं सोच रही हूँ उसी हिसाब से मैं भर लेती हूँ कि ताकि मतलब सभी पे एक एक दो दो आ जाए। और इसको चारों तरफ से उठाते हुए इस तरीके से सील कर देंगे। देखिए मतलब इसको ऐसे सील करनी है कि ये फटनी नहीं चाहिए, है ना। आपने देखा, थोड़ा सा हम सूखा आटा लगा लेते हैं, परात में से लगा लेती हूँ, अच्छे से लग जाएगा। तो अच्छे से इस पर थोड़ा सा सूखा आटा लगाते हैं और पहले उंगलियों से इसको फैला सी लेते हैं और फिर इस पर हल्के हल्के से हाथों से बेलन को चलाएंगे और इसको बढ़िया सा बेल के तैयार कर लेंगे। तो ये शुरू का ही पराठा है। जितनी ज़्यादा आप इसमें स्टफिंग भरोगे उतने ही खाने में ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो देखिए बढ़िया से भर के तैयार कर लिया है। जब तक इसकी स्टफिंग ट्रांसपेरेंट सी ना दिखाई देने लगे जब तक आपको ये बेल लेना है। तो चलिए ये जो है प्रोसेस मैंने आपको दिखा दिया है बेलने तक का। अब मैं अपना तवा उठा के लेके आ गई हूँ और घड़ी पे बार बार नज़र जा रही है क्योंकि भोग का टाइम होता जा रहा है। कैमरा लगा लेती हूँ ना तो बहुत टाइम हो जाता है मुझे। अब तवे को रख देते हैं। एक हैबिट है मेरी, दोनों तीनों टाइम जब भी मैं रोटियां बनाती हूँ तो मैं अपने तवे को हमेशा मांज धो के ही रखती हूँ। ऐसा नहीं है सुबह बनाई थी तो शाम के टाइम में, दोपहर के टाइम में उसी तवे पे मैंने रोटी बना ली है, ऐसा मैं कभी भी नहीं करती। ऑटोमेटिक मेरी हैबिट में आ चुका है, खासकर जब से भोग लग, लगने लगा है हमारे घर में एक दो साल से, तवे को मैं साथ के साथ ही साफ करके आ, लाती हूँ। साफ करा हुआ भी रखा है ना तब भी उसको साथ के साथ ही साफ करूँगी, मन नहीं मानता है।
जब तक तवा गर्म होता है यहाँ पर थोड़े से पेड़े बना लेते हैं। देखिए आप इस तरीके से भी ये पेड़े बना के रख सकते हैं स्टफिंग भर के, बिल्कुल भी मतलब मॉइस्चर नहीं छोड़ेंगे ये, अच्छे से मतलब भर भी जाएंगे और बिल भी जाएंगे, चाहे कभी भी आप इनको बना लो। मीडियम से जैसे ही हमारा तवा गर्म हुआ है और ये मैंने शुरू का ही पराठा डाला है, इसको हमें एक दो बार पहले उलटना पलटना है, एक बार पलट के घी नहीं लगाना है, थोड़ा सा मतलब सीखने देना है दोनों तरफ से। और उसके बाद यहाँ पर घी या फिर तेल जो भी आप अपने घर में खाते हो वो लगा देना है और हल्का हल्का सा इसको दबाते रहना है। बहुत कम होता है कि शुरू की रोटी है, पराठा है या कचौरी या फिर पको पूरी वगैरह है वो फूल जाए, बहुत कम होता है। और यहाँ पर देख रहे हैं एक तो ये गोभी और पालक के पराठे और ऊपर से पहला पराठा तो अच्छा खासा फूल गया है, है नी। अगर पहला पराठा फूला है तो जाहिर सी बात है आगे हम जितने भी पराठे बनाएंगे सारे के सारे पराठे फूलने ही वाले हैं। देखिए क्या मस्त बढ़िया हमारा ये पराठा बनके तैयार हो चुका है। तो चलिए यहाँ पर मैं और भी पराठे फटाफट से मतलब बना के आपको थोड़े से दिखा देती हूँ ताकि आपको ऐसा ना लगे कि जानबूझ के एक दो पराठा फुला के दिखा देते हैं और बाकी फूलते नहीं, तो ऐसा कुछ भी नहीं होता है। एक दो पराठा आप और देख लीजिए, सारे के सारे पराठे आपके ऐसे ही फूलेंगे। बस सेकने का जो प्रोसेस होता है ना वो थोड़ा सा सही रखिए। जैसे कि हम किसी भी सब्जी का पराठा वगैरह बनाते हैं, नॉर्मली हम सिंपल प्लेन पराठा बनाते हैं तो एक बार पलट कर उस पर घी या तेल वगैरह लगा देते हैं। लेकिन जब भी हम कोई स्टफिंग वाले पराठे बनाते हैं, खासकर कच्ची सब्जियों वाले पराठे बनाते हैं, आलू के पराठे की बात नहीं कर रही हूँ, नॉर्मल सब्जियों के जो पराठे बनाते हैं उन पे तेल या घी लगाने से पहले एक से दो बार उनको अलट पलट लेना चाहिए ताकि जो अंदर की स्टफिंग है वो भी अच्छे से पक सके। और जब स्टफिंग अंदर से पकने लगेगी तो पराठा अपने आप से फूलने लगेगा। तो यहाँ पर देखिए आधे तो पराठे मैंने बना के तैयार कर लिए हैं और अब घर में जाएगा भोग और उसके बाद खाने वाले बैठेंगे तो मैं साथ के साथ ये पराठे बनाती रहूँगी और उनको खाने के लिए देती रहूँगी। तो चलिए फाइनली यहाँ पर एक दो पराठा ही रह रहा है और ये ज़रा थाली भी कंप्लीट कर देती हूँ। तो भोग मैंने अंदर पहुँचा दिया है और यहाँ पर मैं अपनी थाली कंप्लीट कर रही हूँ। इसको आप मलाई के साथ खा के देखिएगा, जो दूध के ऊपर से मैं अपने घर में मलाई नहीं उतारती हूँ उससे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में, तो मैंने वही रखी है और साथ में मक्खन रखा है जो घर का बनाया हुआ मक्खन होता है। डिपेंड है आपकी चॉइस के ऊपर, चाहे तो आप दही के साथ खा लें, चाहे आप इसको चाय के साथ खा लें। तो ये देखिए अंदर से एक पराठा मैंने आपको खोल के दिखाया है, क्या मस्त ये हमारी फीलिंग फैली हुई है। तो अब बताइए कि कौन-कौन gobhi ke parathe सुनते के साथ ही नाक मुँह चिढ़ाने लगता है, या किस किस को इसको बनाना झंझट लगता है, या किसको gobhi ke parathe बनाने नहीं आते हैं। इस तरीके से बना के देखिए और यकीन मानिए सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। और इंट्रो में मैंने आपको दिखाई दिया था, वैसे भी दिवाली का टाइम चल रहा था तो पकवान वगैरह घर में खूब बन रहे थे। मैं मना ही कर रही थी कि मुझे ये पराठे नहीं बनाने अभी दो चार दिन, बिल्कुल मैं गैप देती हूँ कि कोई भी तला भुना नहीं बनाना है, बट बच्चे और जो मेरे हस्बैंड है वो बोलने लगे नहीं हमें गोभी के पराठे ही खाने हैं। आए थे सब्जी के लिए गोभी, लेकिन बने हैं पराठे। तो राधे राधे दोस्तों, कैसी लगी रेसिपी?